गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों।
बच्चों एक्सरसाइज 2.3 ले रहे हैं, बहुत आसान एक्सरसाइज है और आप फटाफट फटाफट जवाब दे देंगे इनके। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट लेते हैं, which of the following will not represent zero, यानी ये पूछ रहा है किसका मान ज़ीरो नहीं है। देखिए ये फर्स्ट वाला ही आपका आंसर हो गया। देखिए वन प्लस ज़ीरो यानी वन में ज़ीरो यानी आपके पास एक पेन है, इसमें ज़ीरो पेन ऐड करूँगा तो वन ही पेन रहेगा ना, तो आपका आंसर वन प्लस ज़ीरो यानी एक आम है और आपको ज़ीरो आम और दे देता हूँ मैं, तो एक ही आम रहेगा, ज़ीरो आम तो होता नहीं है, तो वन प्लस ज़ीरो यानी आपका वन आंसर हुआ। और अब सेकेंड वाला ज़ीरो में ज़ीरो का मल्टीप्लाई करते ज़ीरो ही आता है बच्चों, ज़ीरो में टू से डिवाइड करेंगे तब भी ज़ीरो ही मिलेगा आपको, है ना। यानी डिवाइड करना है ना उसके पार्ट करना, तो ज़ीरो के क्या पार्ट करेंगे, ज़ीरो तो है ही नहीं, तो जिसके पार्ट हो ही नहीं सकते। ज़ीरो के दो भाग करो, इसका मतलब हुआ ज़ीरो के दो भाग करो, तो ज़ीरो के दो भाग कहाँ से करेंगे, है ना। तो ऐसे ही टेन माइनस टेन करेंगे तो ज़ीरो मिलेगा, ज़ीरो में से टू से डिवाइड करेंगे, यानी यही वाला क्वेश्चन हो गया, तो ज़ीरो के तो डिवाइड कर ही नहीं सकते हैं, है ना। तो ये भी ज़ीरो हुआ, ये भी ज़ीरो हुआ, ये भी ज़ीरो हुआ, लेकिन इसका आंसर हो रहा है वन। तो आपका जो फाइनल आंसर हो जाएगा वो सॉल्यूशन में क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ए, यानी one plus zero is equal to one, ये आपका आंसर हो गया बच्चों। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ बच्चों। बच्चों सेकंड क्वेश्चन ले रहे हैं, ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए if the product of two whole number is zero, यानी दो नंबर्स का मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम तो हमको ज़ीरो मिल रहा है। Can we say that one or both of them will be zero, तो क्या हम बता सकते हैं कि दोनों ही ज़ीरो होंगे बच्चों या एक ज़ीरो होगा उसमें? जस्टिफाई थ्रू एग्जाम्पल। तो देखिए बच्चों ज़ीरो यानी ज़ीरो का किसी भी संख्या में हम मल्टीप्लाई करें तो ज़ीरो, यानी एक ज़ीरो तो होना ज़रूरी है उसमें बच्चों, और अगर दोनों ज़ीरो होंगे तब भी रिजल्ट ज़ीरो ही आएगा। तो बहुत आसान क्वेश्चन था ये, तो हम लिखेंगे yes, if we multiply any number with zero the result product will be, resultant product will be zero. Means क्या हो जाएगा, अगर आप कोई सा भी नंबर लेंगे और उसमें ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ज़ीरो में थ्री में ज़ीरो का मल्टीप्लाई क्या ज़ीरो मिलेगा, फोर में मल्टी ज़ीरो का मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो मिलेगा। आपने फिफ्टीन ले लिया, फिफ्टीन में ज़ीरो का मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो, थाउजेंड टू थाउजेंड जी में मल्टीप्लाई करोगे तो किसी भी नंबर में ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे रिजल्ट हमको ज़ीरो ही मिलेगा बच्चों। सेकेंड उसमें क्या पूछा है, क्या दोनों नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे तब भी ज़ीरो मिलेगा? तो yes, if both number are zero then the result also be zero, यानी इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तब भी रिजल्ट ज़ीरो ही मिलेगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड यहाँ पर कंप्लीट होता है बच्चों। ओके, थैंक यू बच्चों। थर्ड वाला भी बहुत आसान क्वेश्चन है। If the product of two whole number is one, यानी दो नंबर का मल्टीप्लाई करते हैं तो वन आ रहा है, आपको वन मिलता है, है ना। Can we say that one or both of them will be one? क्या एक वन होना चाहिए या दोनों वन होंगे तभी रिजल्ट वन मिलेगा? जस्टिफाई थ्रू एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल देखकर बताओ। तो इसका जो आंसर है बच्चों, अगर नंबर अलग अलग होंगे और टू का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो वन नहीं आएगा, टू आएगा। फाइव का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव आएगा, वन नहीं आएगा। सेवन का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन आएगा, वन नहीं आएगा। इसका मतलब हुआ वन का किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट वही नंबर आएगा। तो इस तो वन कब आएगा? तो वन का मल्टीप्लाई सिर्फ वन में होगा तो ही वन मिलेगा, अदरवाइज रिजल्ट वन नहीं आएगा। तो हमने क्या लिख दिया, if both number are different then the product can not be one, यानी तब उत्तर वन नहीं आ सकता अगर वन के अलावा कोई सा दूसरा नंबर आ गया। यानी दोनों सेम नंबर कब होना चाहिए, वन हो तो ही रिजल्ट हमको वन मिलेगा, अदरवाइज डिफरेंट नंबर हुए वन और कोई दूसरा नंबर हुआ तो नहीं। जैसे टू और वन का मल्टीप्लाई करेंगे टू, फाइव और वन का मल्टीप्लाई करेंगे फाइव, सेवन और वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन, तो वन नहीं आ रहा है बच्चों इसमें। तो वन कब मिलेगा हमको? तो वन हमको तभी मिलेगा जब दोनों नंबर सेम हो, यानी if both number are same means one then the product is one, यानी वन का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर वन आएगा बच्चों। तो यहाँ पर आपका एक क्वेश्चन नंबर थर्ड भी कंप्लीट होता है। ओके, थैंक यू बच्चों। एक्सरसाइज 2.3 से क्वेश्चन नंबर फोर्थ ले रहे हैं। क्या कहा है? फाइंड यूजिंग डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी हम जानते हैं, ये 728 ऐसा ही लिखा हमने, और यहाँ पर ये 101 है तो इसको 100 प्लस वन कर देंगे और इसमें अब डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाएंगे। देखिए 100 में यानी जो भी जीरो में कोई मल्टीपल ऑफ जीरो रहता है, यानी कोई संख्या जिसका यूनिट प्लस जीरो रहता है, उसमें मल्टीप्लाई करने में बहुत आसानी रहती है बच्चों। तो हम क्या करेंगे, इसको डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज़ करिए। तो यहाँ से 728 यानी आपने टॉफ़ी दोनों में बांटना है, तो 728 इसमें भी मल्टीप्लाई होगा, 728 इधर वन में भी मल्टीप्लाई होगा।
तो सेवन ट्वेंटी एट का हंड्रेड में मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, फिर सेवन ट्वेंटी एट का वन में मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए ये तो हंड्रेड में मल्टीप्लाई करने से क्या फ़ायदा है बच्चों, ये ऐसे कैसा दो ज़ीरो आगे लग जाएगी और वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन ट्वेंटी एट। अब ऐड करना तो ऐड करना तो बहुत आसान है, आपको आता है, है ना। तो क्या हो जाएगा, ये सेवन ट्वेंटी एट इसमें ऐड हो गया तो ये हो जाएगा seven thousand three hundred seventy three thousand five hundred twenty eight. ये सेवेंटी टू थाउजेंड है तो आपका आंसर आ जाएगा seventy three thousand five hundred twenty eight. Next वाला देखिए बच्चों, सेकेंड नंबर का क्वेश्चन, ये भी सेम वही पैटर्न है बच्चों। तो क्या लिखेंगे, फाइव फोर थ्री सेवन और मल्टीप्लाई करके यहाँ डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाएंगे तो इसको क्या लिख दिया हमने, वन थाउजेंड प्लस वन। तो ये भी प्री ऊपर वाले क्वेश्चन जैसा ही हो गया। इसका ये डिस्ट्रीब्यूट करेंगे यानी five thousand four hundred thirty seven का दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे, किस किस में, वन थाउजेंड में भी मल्टीप्लाई होगा और वन में भी होगा। और इसका मल्टीप्लाई करना तो बहुत आसान है बच्चों। ये हो गया फाइव फोर थ्री सेवन और कितनी जीरो लगा दोगे, वन टू थ्री, और वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसा ही रहेगा फाइव फोर थ्री सेवन। अब आपको ऐड करना तो आता है, आप सिक्स क्लास में आ गए तो जोड़ना सबको आता है, तो ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, इसका आंसर आ रहा है five double four two four three seven, है ना। अगर अब इसको गिनने हैं तो कैसे, one ten hundred thousand ten thousand, है ना, और फिर ये लाख टेन लाख यानी fifty four lakh forty two thousand four hundred thirty seven आपका आंसर हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट वाला देखिए इसका क्वेश्चन सी वाला। अब यहाँ पर क्या करेंगे बच्चों हम, ये ट्वेंटी फाइव है, देखिए इसमें ज़ीरो बनाना तो इस ट्वेंटी और फाइव को बना देंगे हम, यानी ट्वेंटी में एक ज़ीरो लग जाएगा ना, टू में एक ज़ीरो रहेगा, तो एट ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई इस ट्वेंटी फाइव को क्या लिखेंगे, ट्वेंटी प्लस फाइव। यहाँ पर अब डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगा रहे हैं तो eight twenty four multiply twenty plus eight twenty four multiply five.
अब इसका मल्टीप्लाई करना तो बहुत आसान है। देखिए, इसका टू में मल्टीप्लाई कर दो एट ट्वेंटी फोर का तो ये हो गया आपका एट कितना आ जाएगा, आठ सौ है ना तो जस्ट डबल यानी सोलह सौ अड़तालीस, चौबीस का अड़तालीस हो गया। और ये ज़ीरो एक ज़ीरो लग गया बच्चों। और इसका फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो four thousand one hundred twenty आपका आंसर आ जाएगा। अब इन दोनों को ऐड कर लिया हमने। इनको ऐड किया तो ये ट्वेंटी थाउज़ेंड सिक्स हंड्रेड हो गया। ये सिक्सटीन थाउज़ेंड और ये फोर थाउज़ेंड तो ट्वेंटी थाउज़ेंड इन दोनों को ऐड करा सिक्स तो ट्वेंटी थाउज़ेंड सिक्स हंड्रेड इसका आंसर आया। यहाँ पर भी हमने डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का उपयोग करा है बच्चों। नेक्स्ट वाला है आपका डी वाला। इसमें हम क्या करेंगे, इस 125 को तोड़ेंगे। तो हम क्या कर रहे हैं 4275 और इसको 125 को क्या लिख रहा हूँ, देखिए हम ज़ीरो के रूप में लिख रहा हूँ तो 100 लिखूँगा, फिर 25 लिखूँगा और 25 को जस्ट ऊपर वाले क्वेश्चन में हमने क्या लिखा था, 20 प्लस फाइव लिखा था। तो ये हंड्रेड ट्वेंटी और फाइव, तो इसका तीन तीन स्टू, तीन बच्चे मान लो ये टॉफ़ी बांटना है तो ये तीन बच्चों में टॉफ़ी बांटेगा। जितने क्लास में इसके तीन दोस्त हैं तो तीनों को देगा ये। तो क्या करेगा ये, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाई तो ये four thousand two hundred seventy five का मल्टीप्लाई हंड्रेड में भी होगा बच्चों, प्लस इसका मल्टीप्लाई ट्वेंटी में भी होगा, यानी four thousand two hundred seventy five का मल्टीप्लाई ट्वेंटी में भी होगा, प्लस ये प्लस है तो प्लस लगाना है, माइनस है तो माइनस, जैसा क्वेश्चन में लिखा हुआ उसके अकॉर्डिंग आप इनको लगाएंगे, यानी प्लस माइनस। और अब यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, four thousand two hundred seventy five multiply twenty, sorry five, क्या लगेगा या मल्टीप्लाई फाइव, तो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, देखिए ज़ीरो तो हंड्रेड में मल्टीप्लाई करना बहुत आसान होता है, तो ये दो ज़ीरो लगा दो आप आगे और इसको डबल कर देंगे हम, है ना। तो ये फोर थाउजेंड का क्या हो गया, एट थाउजेंड फाइव, इसमें मल्टीप्लाई किसमें ट्वेंटी में करा ना टू, तो जब पहले तो जस्ट डबल कर दिया, फोर थाउजेंड का eight thousand five hundred fifty कर दिया हमने बच्चों, और एक ज़ीरो है तो ये ज़ीरो पहले फिर बाद में लगा दिया हमने, और ये फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया twenty one thousand three hundred seventy five. इसका इन तीनों में मल्टीप्लाई कर देंगे और इनका सम करना है तो आपको ऐड करना आता है, अगर साइड में एक एक करके हम ऐड करेंगे तो ये आपका जो है five lakh thirty four thousand three hundred seventy five है ना। ये ऐड करना तो इसके जस्ट नीचे लिखकर आप साइड में रफ में इधर से आप ऐड कर लेना है ना। ऐड करना आपको आता है, इसलिए मैं यहाँ पर चूँकि हमारा टाइम ज़्यादा ना लगेगा, आपका वीडियो भी लंबा ना हो, इसलिए मैं यहाँ पर आपको ऐड करके नहीं बता रहा हूँ। बच्चों इसका ई वाला पार्ट देख रहे हैं, यानी 504 का 35 में मल्टीप्लाई करना है। तो इसको दो तरीके से करते हैं, इसको 30 प्लस फाइव भी लिख सकते हैं और यहाँ पर और ज़्यादा आसान हो रहा है। तो हमने इस आगे वाले को तोड़ लिया, यानी इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। तो 500 प्लस फोर लिखा इसको और मल्टीप्लाई में 35 लगा। अभी इसका डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लग-, लगाएंगे तो 35 का 500 में भी मल्टीप्लाई होगा, 35 का 4 में भी होगा। तो ये हो गया 500 मल्टीप्लाई 35 प्लस 4 मल्टीप्लाई 35। तो अब यहाँ से मल्टीप्लाई करना आसान होता है बच्चों, यानी 5 का 35 में मल्टीप्लाई करेंगे हम तो कितना आ जाएगा, ये 175 आया है ना। 5 का 35 में क्या, और दो जीरो ऐसी के लिए ऐसी लगा दीजिए आप। और ये पे 35 टू जा सेवेंटी, सेवेंटी टू जा यानी 140 है ना। तो ये फोर मल्टी फोर में मल्टीप्लाई करेंगे 35 का तो 140 आ जाएगा। अब दोनों नंबर्स को हमने ऐड कर दिया, तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था। तो ये आंसर आपका हो गया 17,640। ये आपका रिक्वायर्ड आंसर है बच्चों। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 कंप्लीट होता है। Okay, thank you, have a nice day. बच्चों क्वेश्चन नंबर 5 ले रहे हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए क्या कहा है, स्टडी द पैटर्न। तो यहाँ पर ये 5 स्टेप दी, 1 2 3 4 5। तो पैटर्न दिया, तो देखिए क्या हो रहा है, 1 मल्टीप्लाई 8 प्लस 1 तो ये 9 हो गया बच्चों। फिर यहाँ 1 की जगह 2 आया और ये 1 था तो 1 2 कर दिया, यानी 12 में 8 का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, फिर 2 ऐड कर रहे हैं तो 98 मिल रहा है हमको। फिर अगला पैटर्न देखिए, ये 1 2 अब 3 आ गया, यहाँ 1 है फिर 2 आया और अब 3 आया, इधर 3 आया तो इधर भी 3 आ गया, ये 1 2 3 हो गया। 1 2 3 का 8 में मल्टीप्लाई करके 3 ऐड कर रहे तो इधर पहले 9 था, फिर 9 8 हुआ, फिर 9 8 7 हो रहा है, यानी एक कम हो गया। इधर एक बढ़ रहा है तो इधर एक कम होके एक संख्या बढ़ रही है बच्चों। इधर नेक्स्ट देखिए, फिर 1 2 3 के बाद में आ गया 1 2 3 4 और इधर भी 4 हो गया। 1 2 3 4 का 8 में मल्टीप्लाई करा और फिर 4 ऐड किया बच्चों। तो देखिए यह था 9, फिर 9 8 हुआ, फिर 9 8 7 हुआ, अब क्या हो गया 9 8 7 6।
अगली स्टेप में फाइव आ जाएगा और इधर भी फाइव होगा और इधर भी फाइव बढ़ जाएगा, यानी क्या हो गया? One two three four five, one two three four five में एट का मल्टीप्लाई करेंगे, फोर की प्लेस पर फाइव आएगा और इधर भी क्या हो जाएगा, इसके आगे एक नंबर और बढ़ के क्या हो जाएगा, फाइव यहाँ पहुँच जाएगा, nine eight seven six five. अब अगली टू स्टेप क्या हम लिख सकते हैं बच्चों? इसने क्वेश्चन पूछा write the next two steps, can you say how the pattern work. तो देखिए बच्चों हम ट्राई करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है सब में, ये ये तो counting one two three four five हो गया। अब अगला नंबर आएगा सिक्स, तो सबसे पहले हम प्लस वाला लिखते हैं, प्लस क्या लिखते हैं यहाँ पर सिक्स, ठीक है बच्चों। और इधर क्या आ रहा है nine eight seven six five, तो nine eight seven six five तक तो था ही। अब एक नंबर इससे कम हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा फोर, है ना बच्चों। और इधर क्या हो जाएगा, ये एट ऐसा ही रहेगा ये वाला, और मल्टीप्लाई में इधर one two three four five तो था, अब क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, one two three four five six, तो ये नेक्स्ट नंबर हो गया। इसके बाद वाला आप बता सकते हैं, देखिए यहाँ तो सेवन होगा बच्चों, इधर क्या हो जाएगा एक नंबर और बढ़ जाएगा और संख्या यानी फोर के बाद थ्री हो जाएगा, तो nine eight seven six five four three हो गया। और यहाँ एट से मल्टीप्लाई तो करना ही है। अब यहाँ क्या हो जाएगा one two three four five six था, एक नंबर और बढ़ जाएगा, तो one two three four five six और सेवन हो गया। तो ये नेक्स्ट टू नंबर हो गए। तो इस पैटर्न पे हम आगे के और भी नंबर निकाल सकते हैं बच्चों। अब वो कह रहा है can you say how the pattern work, तो पैटर्न कैसे काम कर रहा है। तो देखिए हम यहाँ पर बनाते हैं पैटर्न। क्या हो रहा है बच्चों, पहला जो नंबर था आपका ये वन में एट का मल्टीप्लाई करा और वन एट किया तो नाइन आया। सेकेंड में यहाँ पर टू किया तो ये हो गया वन टू बच्चों, है ना। और यहाँ से एक नंबर कम हो गया और इसके आगे नंबर बढ़ गया, लेकिन ये नाइन था तो एक नंबर डिक्रीज होके आगे बढ़ जाएगा। अब यहाँ थ्री हुआ तो ये वन टू थ्री हो रहा है बच्चों, है ना, और प्लस थ्री कर दिया हमने। अब यहाँ क्या हो जाएगा नाइन एट और सेवन। फिर यहाँ फोर आया तो क्या आ जाएगा वन टू थ्री फोर, और ये नाइन एट सेवन तो था ही, अब एक सिक्स और लग जाएगा। फिर अगला क्या हो जाएगा, यहाँ फाइव तो one two three four five, ठीक है बच्चों, और अगला यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ये नंबर इतना तो रहेगा ही सही, और एक नंबर और आगे बढ़ गया फाइव। फिर आगे और बढ़ते हैं, इसमें आ जाएगा one two three four five six, और यहाँ पर भी एक नंबर कम होके बढ़ जाएगा, यानी ये संख्या तो ऐसी ही रहेगी, ये फाइव तक, और एक नंबर और आगे बढ़ गया फोर। फिर यहाँ पर क्या होगा, सेवन, तो एक नंबर इधर इंक्रीज होगा, one two three four five six seven, और इधर भी एक नंबर क्या हो जाएगा, फोर के बाद थ्री बढ़ जाएगा, तो nine eight seven six five four three. अब हम आगे के अगर आपसे पूछते हैं कि भैया दो नंबर चार नंबर और लिखो, तो इस पैटर्न पे हम आगे देखिए यहाँ पे दिख रहा है one one two one two three one two three four, ऐसे ये सीरीज यानी एक पैटर्न बन रहा है। यहाँ पर भी क्या हो रहा है, नाइन फिर nine eight nine eight seven, एक एक नंबर डिक्रीज होके और एक संख्या बढ़ती जा रही है, एक डिजिट की वृद्धि होती जा रही है। तो यहाँ पर एक ये पैटर्न आपका कंप्लीट होता है बच्चों। Okay, thank you, have a nice day.